गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, इस video में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है head injury. Generally head injury हम किसको कहेंगे कि जो हमारा हेड साइड एरिया है जिसमें जो आते हैं Scalp, Skull एंड Brain. अगर हेड के इन पार्ट्स में किसी भी तरह का अगर trauma हो रहा है, इंजरी हो रही है, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, Head injury. Head injury क्या होता है? किसी भी तरह का trauma या इंजरी अगर Scalp, Skull या Brain में हो रहा है तो उसको क्या बोलते हैं, head injury. Okay, next one यहाँ पे बात आती है कि Head injury जो होती है ये दो टाइप की होती है, ओपन एंड क्लोज। अब ये दोनों में डिफरेंस क्या होता है, ओपन Head injury किसको बोलते हैं, क्लोज Head injury किसको बोलते हैं, तो इसको मैं आपको डायग्राम के थ्रू थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। तो आप लोगों को पता है कि अपन बात करें जो Brain होता है, Brain के ऊपर की जो कवरिंग होती है, लाइक किस तरह की कवरिंग होती है या लेयर्स होती है, सबसे ऊपर आती है हमारी जो स्किन होती है जिसको अपन Scalp भी बोलते हैं। स्किन या Scalp के नीचे होता है Skull, ठीक है, या जो बोन्स होती है Skull बोन्स। उसके बाद में फिर आती है मेनिंजेस, जो तीन टाइप की होती है, dura mater, arachnoid mater and pia mater. Then सबसे नीचे की तरफ या सबसे अंदर की तरफ क्या आता है, हमारा Brain, ठीक है। तो ये इस तरह से जो है लेयर्स होती है स्टेप बाय स्टेप। अब बात करते हैं अपन ओपन Head injury क्या होती है और क्लोज Head injury क्या होती है। तो सबसे पहले अपन बात करें ओपन Head injury की, तो यहाँ पे अगर जो ये बाहर के जो कवरिंग है, Brain की जो कवरिंग है, अगर ये सभी ब्रेक हो रही है, Scalp, Skull, मेनिंजेस, ठीक है, ये सभी जो है ब्रेक हो रही हैं और Brain तक इंजरी पहुंच रही है, Brain तक डैमेज हो रहा है, या जो ब्लीडिंग है वो विजिबल हो रह रही है, तो उसको क्या बोलेंगे, ओपन Head injury. ओके, समझ में आ गया। ओपन Head injury किसको बोलेंगे, जिसमें जो भी ये प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है Brain की, इनमें ओपन हो जाए, डैमेज हो जाए, Brain तक इंजरी पहुंच जाए, तो उसको तो क्या बोलेंगे, open head injury. Close head injury क्या होता है, इस तरह की इंजरी जिसमें किसी भी तरह की विजिबल जो है ब्लड लॉस ना हो, या जो भी ये पार्ट्स है इनमें किसी भी तरह का कट ना लगे, ठीक है, इंटरनल ब्लीडिंग हो और बाहर की तरफ किसी भी तरह की विजिबल ब्लड लॉस ना हो, और ये जो भी कवरिंग्स है इनमें अगर कट ना लगे तो उसको क्या बोलेंगे, क्लोज Head injury. समझ गए। ओपन Head injury में तो क्या है, विजिबल रहता है, ब्लीडिंग बाहर की तरफ होती है। क्लोज Head injury में जो है, जो इंजरी है वो नहीं होती है, मतलब इंटरनल ब्लीडिंग होती है, ब्लीडिंग बाहर नहीं दिखती है। ओके, तो आपका क्लियर हो गया, Head injury दो टाइप की होती है। अब बात आती है नेक्स्ट वन यहाँ पर इसकी Causes की।
तो जनरली यहाँ पे Head injury क्यों होगी, तो यहाँ पे जो trauma होते हैं डिफरेंट Types के, उनकी वजह से Head injury हो सकती है। लाइक फर्स्ट वन है Penetrating Trauma. पेनेट्रेट का मतलब होता है कि कोई शार्प ऑब्जेक्ट हेड के अंदर एंटर कर जाए तो उसको तो बोलेंगे Penetrating Trauma. नेक्स्ट वन है blunt head trauma. Blunt head, blunt injury क्या होती है, तो मैं आपको बता दूं कि, अ, लाइक जो अगर कोई, अ, हार्ड सरफेस है, हार्ड सरफेस पे अगर अपना हेड टकराता है, लाइक वॉल है, दीवार है, दीवार पे अगर मान लो अचानक से सर टकरा जाए, या अपन कहीं कार में जा रहे हैं और एकदम से ब्रेक लगने की वजह से डैशबोर्ड जो होता है, डैशबोर्ड जो होता है उससे अगर सर टकरा जाए और अचानक से एकदम से जो ब्लंट चोट लग रही है उसको बोलते हैं Blunt head trauma, ठीक है, जिसमें किसी भी तरह का क्या है जो है पेनेट्रेटर, पेनेट्रेशन नहीं होता है। ओके, तो उसको बोलते हैं Blunt head trauma. इस वजह से भी Head injury हो सकती है। नेक्स्ट वन है road traffic accidents. Okay, next one है कोज Falls. अगर कोई पर्सन कहीं ऊंची जगह से गिर जाए तो Head injury हो सकती है। नेक्स्ट वन यहाँ पे Sports injury, लाइक जो भी स्पोर्ट्स होते हैं फुटबॉल वगैरह, क्रिकेट वगैरह, तो उनमें भी इंजरी होने के चांस होते हैं। नेक्स्ट वन है Violence and abuse. अगर किसी पर्सन के साथ वायलेंस की जा रही है, लड़ाई झगड़ा किया जा रहा है या उसको एब्यूज़ किया जा रहा है तो उसमें भी Head injury हो सकती है। सेरिब्रल एडिमा की वजह से भी Head injury हो सकती है, यानी जो इंटरनल स्ट्रक्चर है, इंटरनल टिश्यू है Brain के, वो डैमेज हो सकते हैं। नेक्स्ट वन है Skull फ्रैक्चर। अगर Skull में फ्रैक्चर हो जाए तो उस वजह से भी Head injury हो सकती है। ओके, तो ये कुछ Causes थी जिनकी वजह से Head injury हो सकती है, जनरली जो trauma वगैरह होते हैं। नेक्स्ट वन अब बात करते हैं अपन इसके क्लासिफिकेशन की। जो Head injury है इसके दो तरह के क्लासिफिकेशन है। पहला जो क्लासिफिकेशन है इसका वो है बेस्ड ऑन या according on Glasgow coma scale. जो GCS Scale होता है, आप लोगों ने पढ़ा हुआ होगा इसके बारे में। जो Glasgow coma scale होता है इसका काम कहाँ लिया जाता है या इसको कहाँ यूज़ किया जाता है, तो इसका यूज़ न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट में किया जाता है। किस में किया जाता है? न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट में, और पर्सन की जो कॉन्शियसनेस है उसका लेवल का पता लगाने के लिए। ओके, जनरली एक वीडियो मैंने बनाई थी इसके ऊपर, GCS Scale के ऊपर, अगर आपने नहीं देखी है या आपका क्लियर नहीं है तो आप उस वीडियो को जाकर देख लो, तो आपका ये जो है GCS जो स्केल है ये क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो अब अपन बात कर लेते हैं कि Head injury का जो क्लासिफिकेशन है Glasgow कोमा के बेस पे, तो Head injury को इस बेस पे तीन टाइप में डिवाइड किया गया है। कौन-कौन से टाइप है? माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर। अब कैसे इनको क्लासीफाई किया है, तो आपको पता होगा कि जो GCS स्कोर होता है वो कितना होता है, तीन से पंद्रह के बीच में। तीन तो मिनिमम स्कोर है और जो फिफ्टीन है या जो पंद्रह है ये मैक्सिमम स्कोर होता है GCS Scale में। ओके, तो इस स्कोर के बेस पे जो है क्लासिफिकेशन यहाँ पे Head injury का किया गया है, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं माइल्ड Head injury की। तो अगर GCS स्कोर कितना है, तेरह से पंद्रह के बीच में आ रहा है, मतलब एक पर्सन को Head injury हुई, उसको हॉस्पिटल में लाया गया और उसके बाद में उसका जो न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट किया गया या GCS Scale का यूज़ किया गया उस पर, और अगर उसमें उसका स्कोर तेरह से पंद्रह के बीच में आ रहा है और उसकी जो कॉन्शियसनेस है वो सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए ही लॉस हुई थी, तो उसको तो बोलेंगे mild head injury. Second one आती है moderate head injury. Moderate head injury कब बोलेंगे कि अगर किसी पर्सन को Head injury हुई, उसका GCS स्कोर देखा गया, निकाला गया और उसका जो स्कोर है वो नौ से दस के बीच में आ रहा है और उसकी जो कॉन्शियसनेस है वो छः घंटे तक लॉस में रही है या उससे कम रही है, तो उसको बोलेंगे moderate head injury. Third one आता है Severe Head injury. अगर कोई पर्सन Head injury हुई और उसका GCS Scale निकाला गया, स्कोर निकाला गया और स्कोर आ रहा है तीन से आठ के बीच में, ठीक है, और उसका जो कॉन्शियसनेस लॉस हुआ वो कितना रहा, छः घंटे से ज़्यादा टाइम तक, तो उसको बोलेंगे Severe Head injury. ठीक है, तो आपको समझ में आ गया GCS जो स्केल है इसके बेस पे Head injury तीन टाइप की है, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर। और कैसे इसको क्लासीफाई किया जाता है, GCS में जो स्कोर आता है उसके बेस पे तेरह से पंद्रह के बीच में अगर स्कोर आता है तो उसको तो बोलेंगे Mild Head injury, नौ से दस के बीच में अगर स्कोर आ रहा है तो मॉडरेट होगा, और तीन से आठ के बीच में आ रहा है तो वो Severe Head injury कहलाएगी। ओके, अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट इसका क्लासिफिकेशन जो है इस Head injury का, ये तीन टाइप का होता है नेक्स्ट क्लासिफिकेशन। तो इसमें तीन Types होते हैं Head injury के, scalp injury, skull injury and brain injury. ठीक है, तो अब इनको कैसे डिफाइन करेंगे अपन, तो जैसा मैंने आपको बताया बताया था कि सबसे ऊपर की तरफ होती है Scalp या स्किन। ठीक है, तो अगर मान लो किसी भी तरह का trauma हुआ, इंजरी हुई और उसमें सिर्फ ये ऊपर की हेड की स्किन ही डैमेज हुई, इसमें ही कट लगा या ब्लीडिंग हुई, तो उसको तो बोलेंगे Scalp injury. Skull injury किसको बोलेंगे कि जो Skull बोन्स है, अगर Skull बोन्स में भी फ्रैक्चर हो गया, trauma हो गया, ब्रेक हो गई Skull बोन, तो उसको बोलेंगे skull injury. Okay, brain injury किसको बोलेंगे कि इस तरह का जो है सीरियस या सीवियर इंजरी हुई, trauma हुआ जिसमें Brain तक इंजरी पहुंच गई या Brain भी डैमेज हो गया, ठीक है, तो उसको बोलेंगे brain injury. समझ गए? तीन टाइप का होता है ये classification, scalp, skull and brain injury. ऊपर की स्किन अफेक्ट हो रही है, डैमेज हो रही है तो Scalp injury, Skull में फ्रैक्चर हो रहा है तो Skull injury, और Brain भी डैमेज हो रहा है इंजरी की वजह से तो उसको बोलेंगे brain injury. क्लियर हो गया? अब नेक्स्ट वन बात आती है कि यहाँ पे जो brain injury है, ठीक है, इस brain injury को भी फर्दर और क्लासीफाई किया गया है। क्या किया गया है? Brain injury को और फर्दर क्लासीफाई किया गया है। तो यहाँ पे अपन नेक्स्ट पढ़ेंगे अब Types of Brain injury. समझ रहे हो? Brain injury आप पहले अपन ने पहले क्या पढ़ा? Head injury के Types तीन टाइप की होती है, Scalp, Skull एंड Brain. अब अपन पढ़ेंगे brain injury के Types. ओके, तो brain injury जो होती है इसको भी जो है तीन टाइप में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट वन तो है Concussion, सेकंड वन है Contusion, और सबसे जो सीवियर फॉर्म होती है brain injury की वो है इंट्राक्रेनियल हेमरेज। ओके, तो ये तीन टाइप की brain injury देखने को मिलती है। तो अपन सबसे पहले बात कर लेते हैं Concussion की। Concussion क्या होता है? तो ये brain injury की सबसे माइल्ड फॉर्म होती है, ठीक है। अब इसमें होता क्या है कि मान लो किसी ने मुक्का मार दिया, ठीक है, किसी पर्सन को मुक्का मार दिया या कोई पर्सन गल एकदम से कहीं से गिर गया, ठीक है, तो उस टाइम क्या होता है कि Skull और Brain के बीच में फ्रिक्शन होता है। फ्रिक्शन का मतलब होता है घर्षण होता है, दोनों एक दूसरे से टकराते हैं, ठीक है, तो उसको बोलते हैं Concussion. ये Concussion जो होता है ये माइल्ड फॉर्म होती है brain injury की। अब इसके अंदर जो पर्सन होता है उसको ज़्यादा चोट नहीं लगती है। दूसरा, उसकी जो कॉन्शियसनेस होती है वो भी कुछ मिनट तक ही लॉस होती है। ओके, तो फर्स्ट वन में टाइप होता है brain injury का Concussion. सेकंड वन आता है यहाँ पे Contusion. Contusion के बारे में आपको पता होगा, मैं आपको बता देता हूँ Contusion क्या होता है। तो आपने देखा होगा कभी-कभी हमारे कहीं भी हाथ पैर में कहीं चोट लग जाती है तो स्किन के अंदर ब्लड जमा हो जाता है, ठीक है, कट नहीं लगता है स्किन में बिल्कुल भी, बट अंदर की तरफ है ना ब्लड जमा हो जाता है ब्लैक कलर का या ब्लू कलर का। उस चोट को जो अपन बोलते हैं ना उसको बोलते हैं Contusion, ठीक है। तो brain injury में Contusion जो होता है ये एक सीवियर फॉर्म होती है brain injury की, जो किस वजह से होती है? ब्लंट इंजरी की वजह से। जैसा मैंने आपको बताया था किसी हार्ड सरफेस पे एकदम से सर टकरा जाए तो उसको बोलते हैं ब्लंट इंजरी, जिसकी वजह से Contusion होता है। अब Contusion में होता क्या है कि Brain के अंदर ब्लड जमा हो जाता है। ओके।
नेक्स्ट वन, अब यहाँ पे इसके बाद टाइप आता है इंट्राक्रेनियल हेमरेज, जो सबसे सीवियर फॉर्म होती है Brain injury की। ओके, अब इसमें होता क्या है कि Head injury की वजह से या किसी भी तरह के trauma की वजह से जो Brain की ब्लड वेसल्स होती हैं वो रप्चर हो जाती है, ठीक है। और वो रप्चर होगी तो क्या होगा, Brain के अंदर या इंटरनल साइड में ब्लीडिंग होने लग जाएगी। क्या होगा इंट्राक्रेनियल हेमरेज में कि जैसे ही इंजरी हुई या trauma हुआ तो उस वजह से Brain की जो ब्लड वेसल्स है वो रप्चर हो जाती है और Brain टिश्यूज़ में या इंटरनल स्ट्रक्चर्स में ब्लीडिंग होने लग जाती है, जिसको बोलते हैं इंट्राक्रेनियल हेमेटोमा या हेमरेज। ओके, अब ये जो हेमरेज हो रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, उसकी वजह से होता क्या है, हीमेटोमा फॉर्म हो जाता है। हीमेटोमा का मतलब ये होता है कि जो ब्लीडिंग हुई है, जो ब्लड बाहर आया है ब्लड वेसल से, वो जो अंदर Brain के टिश्यूज़ है उनके अंदर जमा हो जाता है, उनका ब्लड का कलेक्शन हो जाता है, जिसको क्या बोलते हैं, हीमेटोमा। ओके, अब बात आती है, आपको यहाँ तक तो समझ में आ गया, अपन ने पढ़ा, देखो वापस से मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। जो Head injury है, Head injury का पहला क्लासिफिकेशन अपन ने पढ़ा था Glasgow coma scale पे के बेस पे तीन टाइप का होता है, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर। जो किस बेस पे क्लासीफाई किया जाता है, जो GCS score आता है उसके बेस पे। सेकंड वन अपन ने जो Head injury के Types पढ़े, तीन टाइप के होते हैं, scalp injury, skull injury and brain injury. उसके बाद अपन ने पढ़ा Brain injury के Types. तो Brain injury के यहाँ पे Types तीन टाइप के होते हैं, Concussion जो माइल्ड फॉर्म है Brain injury की, Contusion और इंट्राक्रेनियल हेमरेज जो सबसे सीवियर फॉर्म होती है Brain injury की। ओके, अब जो मैंने आपको बताया कि इंट्राक्रेनियल हेमरेज जब होता है तो हीमेटोमा फॉर्म हो जाता है, यानी टिश्यूज़ के अंदर, स्किन के अंदर ब्लड जमा हो जाता है, ठीक है। तो अब ये जो हीमेटोमा फॉर्म होता है ये भी कुछ Types का या डिफरेंट Types का होता है। कौन-कौन से इसके Types होते हैं हीमेटोमा के, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे हीमेटोमा या जो ब्लड जमा होता है ये तीन तरीके से जो है कलेक्ट हो सकता है, जमा हो सकता है। ओके, तो हीमेटोमा तीन टाइप का होता है, subdural haematoma, epidural haematoma and intraparenchymal haematoma. अब इनमें डिफरेंस क्या होता है, तो जो सबड्यूरल हीमेटोमा है इसमें ब्लड कहाँ जमा होता है, Brain एंड ड्यूरा मैटर के बीच में। तो जैसा मैंने आपको बताया था, मेनिंजेस जो होती है, सबसे अपर जो इस लेयर होती है उसको ड्यूरा मैटर बोलते हैं, फिर arachnoid mater, pia mater, then brain होता है। तो Brain और ये जो ड्यूरा मैटर है, अगर इसके बीच में अगर ब्लड कलेक्शन हो रहा है तो उसको बोलेंगे सबड्यूरल हीमेटोमा। नेक्स्ट वन है एपीड्यूरल हीमेटोमा। इसमें क्या होता है कि जो ब्लड कलेक्शन होता है वो कहाँ होता है, ड्यूरा मैटर और Skull के बीच में, ये जो ड्यूरामेटर जो लेयर है मेनिंजेस की, ये और जो स्कल बोन है इसके बीच में अगर ब्लड जमा हो रहा है तो उसको बोलेंगे एपीड्यूरल हीमेटोमा, ठीक है। और लास्ट वन है इंट्रापेरेनकाइमल हीमेटोमा। इंट्रापेरेनकाइमल का मतलब ये होता है कि Brain के जो टिश्यूज़ है, ठीक है, Brain के जो टिश्यूज़ है उनके अंदर अगर ब्लड कलेक्शन हो जाए तो उसको क्या बोलेंगे, इंट्रापेरेनकाइमल हीमेटोमा। तो ये हो गया Head injury का क्लासिफिकेशन। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। बहुत लेंथी और थोड़ा कंफ्यूजिंग भी है आई थिंक, ओके। बट अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप वापस से एक बार प्रीवियस मतलब वीडियो को पीछे करके एक बार चेक कर लेना। नेक्स्ट वन अब बात करते हैं अपन इसके Pathophysiology की। तो यहाँ पे जो भी पॉजिटिव फैक्टर्स होते हैं, लाइक जो trauma या इंजरीज होती है, उनकी वजह से होता क्या है कि Brain में ट्रॉमेटिक इंजरी हो जाती है, जिस वजह से, ठीक है। अब जो ट्रॉमेटिक इंजरी हुई है उस वजह से क्या होगा, Brain के अंदर इंट्राक्रेनियल वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा। इंट्राक्रेनियल वॉल्यूम का मतलब ये है कि किसी भी तरह की अगर ब्लीडिंग होगी या जो सीएसएफ का अगर कलेक्शन ज़्यादा होने लग जाएगा तो उस वजह से क्या होगा, Brain के अंदर इंट्राक्रेनियल वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा इसकी वजह से, जैसे इंट्राक्रेनियल वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो आईसीपी भी इंक्रीज हो जाएगा, यानी इंट्राक्रेनियल प्रेशर भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो आईसीपी प्रेशर इंक्रीज होगा उस वजह से क्या होगा कि जो Brain के अंदर ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है उनके ऊपर प्रेशर पड़ेगा, और ब्लड वेसल्स पे अगर प्रेशर पड़ेगा तो जो ब्लड फ्लो हो रहा है Brain को, ठीक है, जो भी ब्लड फ्लो हो रहा है इन ब्लड वेसल्स के थ्रू Brain को, वो रुक जाएगा। क्या हो जाएगा, रुक जाएगा या कम हो जाएगा, ठीक है। तो अब जैसे ये ब्लड फ्लो कम होगा, Brain को ब्लड कम पहुंचेगा, तो क्या कंडीशन देखने को मिलेगी, cerebral hypoxia and ischemia. Hypoxia का मतलब ये है कि Brain के टिश्यूज़ में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, और Brain के जो टिश्यूज़ है अगर उनमें ऑक्सीजन कमी होगी तो टिश्यूज़ की डेथ होना स्टार्ट हो जाएगी, ओके। अब जैसे ही यहाँ पे हाइपोक्सिया की कंडीशन होगी, इस्चीमिया होगा, ब्लड फ्लो जो है रुकेगा या कम होगा, तो ऐसी सिचुएशन आएगी कि Brain को ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाएंगे, तो पर्सन की जो एलओसी है यानी जो कॉन्शियसनेस है वो लॉस हो जाएगी, और इवन पर्सन की डेथ भी हो सकती है अगर टाइम से जो है उसको ट्रीटमेंट नहीं दिया जाए, ओके। तो ये इसकी Pathophysiology होती है। नेक्स्ट वन अब बात करें अपन इसके साइन एंड Symptoms की, तो यहाँ पे जो भी आप Symptoms देखेंगे ये सभी Brain से रिलेटेड है, यानी जो Brain के फंक्शंस होते हैं उनसे रिलेटेड है। लाइक फर्स्ट वन है कॉन्शियसनेस डिस्टर्ब होगी पर्सन की। नेक्स्ट वन जो आईसीपी है वो इंक्रीज हो जाएगा, पर्सन को Headache रह सकता है आईसीपी ज़्यादा होने की वजह से, प्रेशर की वजह से। नेक्स्ट वन पर्सन को वर्टिगो हो सकता है, यानी चक्कर आ सकते हैं। Disorientation की कंडीशन रह सकती है। Disorientation का मतलब होता है पर टाइम प्लेस का पता नहीं होना, यानी पर्सन को पता ही नहीं होना कि वो कहाँ पे है, क्या अभी टाइम हो रहा है, क्या दिन है कि रात है, तो डिसोरिएंट हो जाना। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे पर्सन रेस्टलेसनेस रह सकती है, यानी बेचैनी रहेगी, नोजिया वोमिटिंग हो सकता है, टेकीकार्डिया कंडीशन रह सकती है, यानी हार्ट रेट इंक्रीज रह सकती है, रेस्पिरेटरी रेट भी इंक्रीज हो सकती है। यहाँ पे अगर ऑक्सीजन नहीं मिल रही है तो ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ रही है और उसको उसको फिलअप करने के लिए बॉडी क्या करेगी, हार्ट रेट को बढ़ा देगी और रेस्पिरेटरी रेट को भी बढ़ा देगी। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे और भी सिम्टम देखने को मिल सकते हैं, like sensory, visual and hearing impairment हो सकती है। अगर Brain जो है, आपको पता है कि Brain में डिफरेंट मेंटल फंक्शंस के जो एरियाज प्रेजेंट होते हैं सेरिब्रम में, अगर उन एरियाज में अगर किसी तरह का डैमेज हो जाए या इनसे रिलेटेड, इन फंक्शन से रिलेटेड नर्व्स जो है वो डैमेज हो जाए, उन पर किसी तरह का प्रेशर हो जाए, सप्रेशन हो जाए, तो उस वजह से ये फंक्शंस इम्पेयर हो सकते हैं। नेक्स्ट वन यहाँ पे पर्सनैलिटी चेंजेस रह सकती है पेशेंट में। नेक्स्ट वन यहाँ पे जो मेंटल फंक्शनिंग है वो इम्पेयर्ड हो जाएगी। ऑलफैक्ट्री लॉस हो सकता है। ऑलफैक्ट्री का मतलब है जो स्मेल वगैरह है वो भी लॉस हो सकती है नर्व डैमेज की वजह से। नेक्स्ट वन यहाँ पे पर्सन का जो स्लीप पैटर्न है वो भी एल्टर्ड हो सकता है अगर Brain में ब्लड जमा है, प्रेशर इंक्रीज हो रखा है। ओके, अब बात कर लेते हैं साइन एंड Symptoms के बाद अपन इसके Diagnosis की। तो यहाँ पे पर्सन का हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे, present, past, family and medical history, physical examination करेंगे, सीटी स्कैन, एमआरआई कर सकते हैं, एक्सरे भी कर सकते हैं Skull का। इसके अलावा जो न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट आएगा तो उसमें GCS Scale का यूज़ कर सकते हैं Head injury को क्लासीफाई करने के लिए। नेक्स्ट वन यहाँ पे एंजियोग्राफी भी कर सकते हैं। एंजियोग्राफी का मतलब होता है विजुअलाइजेशन ऑफ ब्लड वेसल्स, ठीक है। तो यहाँ पे Brain के अंदर ब्लड वेसल्स को यहाँ पे विजुअलाइज कर सकते हैं कि किसी में रप्चर तो नहीं हुआ है। ओके, अब बात कर लेते हैं अपन Diagnosis के बाद यहाँ पे मैनेजमेंट की। तो यहाँ पे जो मेडिकल मैनेजमेंट जो आएगा Head injury का, इसमें क्या-क्या मैनेजमेंट कर सकते हैं, तो यहाँ पे एंटीबायोटिक थेरेपी दे सकते हैं। अब कब देंगे, किन केसेस में देंगे एंटीबायोटिक थेरेपी? अगर पेशेंट को ओपन Head injury हुई है तो ओपन Head injury में इन्फेक्शन होने के चांस रहते हैं, तो इस कंडीशन में प्रोफाइलेक्टिकली पेशेंट को एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं ताकि उसको किसी भी तरह का इन्फेक्शन का खतरा ना हो। नेक्स्ट वन यहाँ पे स्टेरॉइड थेरेपी दे सकते हैं इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए, स्वेलिंग को कम करने के लिए या एडिमा को कम करने के लिए। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे पेशेंट को जो है ऑक्सीजन थेरेपी एडिक्वेटली प्रोवाइड करनी है, वेंटिलेटर सपोर्ट भी प्रोवाइड करना पड़ सकता है अगर सीवियर कंडीशन है। नेक्स्ट वन यहाँ पे पेशेंट को मैनिटोल ड्रग दे सकते हैं जो कि एक डाययूरेटिक ड्रग होती है। अब ये ड्रग क्यों देंगे? आईसीपी को रिड्यूस करने के लिए। नेक्स्ट वन यहाँ पे पेशेंट का हेड एलिवेशन कर सकते हैं थर्टी डिग्री के। इससे क्या होगा, हेड एलिवेशन करने से जो भी आईसीपी हो रखा है, इंक्रीज हो रखा है, प्रेशर इंक्रीज हो रखा है, उसको कम करने के लिए। नेक्स्ट वन यहाँ पे एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स भी दे सकते हैं अगर सीजर्स की कंडीशन डेवलप हो गई है। नेक्स्ट वन यहाँ पे न्यूट्रिशन सपोर्ट भी देना ज़रूरी है, किस लिए? हीलिंग के लिए। Okay, proper diet and proper nutrition. Next one यहाँ पे एनाल्जेसिक और एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं पेन और फीवर को कम करने के लिए। ये तो बात हो गई मेडिकल मैनेजमेंट की। अब हम बात कर लेते हैं इसके सर्जिकल मैनेजमेंट की। तो यहाँ पे अगर मेडिकल मैनेजमेंट काम नहीं आ रहा है, दवाइयों से फ़र्क नहीं पड़ रहा है, इंजरी सीवियर है, तो ऐसे केसेस में सर्जरी करना जाहिर होता है। ठीक है, तो यहाँ पे सर्जरी की बात कर लें कि Head injury में सर्जरी कैसे की जाती है, क्या मैनेजमेंट रहता है सर्जिकल। तो यहाँ पे सर्जरी की जाती है इंट्रापेरेन्काइमल हीमेटोमा की कंडीशन में। जैसा मैंने आपको बताया था, हीमेटोमा का मतलब क्या होता है, Brain में ब्लड का कलेक्शन हो जाना। ठीक है, अब यहाँ पे जो ब्लड कलेक्ट हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, अगर Brain टिश्यूज़ में अगर कलेक्ट हो रहा है, ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में सर्जरी करना ज़रूरी है। और उस सर्जरी में क्या करेंगे, जो भी ब्लड जमा हो रखा है, ब्लड के क्लोट बन रखे हैं, उनको रिमूव करेंगे। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे स्यूचरिंग भी कर सकते हैं। कब कंडीशन में करेंगे कि जो स्किन है वो कट गई है, जो Scalp है वो कट गई है, ये मतलब, और स्कल बोन्स भी कट गई है, तो ऐसी कंडीशन में स्यूचरिंग कर सकते हैं ताकि जो भी ओपन वुंड है उसको क्लोज किया जा सके। ओके, तो ये होता है इसका सर्जिकल मैनेजमेंट। और ये इसका जो नर्सिंग मैनेजमेंट है वो मैं आपको इसमें डिस्क्राइब नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो गई और आप लोग भी बोर हो जाओगे। तो अगर इसका नर्सिंग मैनेजमेंट अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपको बता दूंगा। ओके, और अगर इसमें कोई भी दिक्कत हो आपको तो आप मुझे वो भी पूछ सकते हैं। तो ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। Thank you.